वेल्कम टू माइ चैनल दोस्तों मज़ को आज में बात करने वाली हो नुवली लॉंस्ट ग्रीन टी टी उस वाल्जाजन के बारे में यह फेस्वोस आता है ओपन पोर्स के लिए दोस्तों इसके साथ ही आपको मिलती है मसाजर ब्रश इसका प्राइज है 399 रुपिस जिसमें आपको 100 ml प्रोडेक्ट और 2 यर्स के सेल्फ लाइफ मिलती है और दोस्तों ये फीस वो सेफली मेड है डर्मेटलोजिकली टेस्टिड है और सभी स्किन टाइप के लिए शूटेबल है प्रोडेक्ट रूटेश है इसके बिल्कूल भी इसकाइब लिए रिटेशन नहीं होती है इसके जो जो sectors May fragrance बहुत अच्छी लगी है और आप इसका texture देख सकते हैं दोस्तों यह face wash claim करता है कि यह आपकी skin को deeply clean करता है mild and gentle formula इसका जो formula है वो बहुत ही mild and gentle है removes dirt and impurities यह आपकी skin से dirt and impurities को remove करता है तो चलिए अब मैं आपको यह face wash मेरे face पर apply करके इसके result दिखाती हूँ कि क्या यह जो claim करता है उन पर घरा उतरता है दोस्तों सबसे पहले मैं इस face wash को twist करके open कर लूँगी और फिर press करके face wash को बहार निकार लूँगी उसके बाद मैं मेरे wet face पर एक मिनट के लिए हलके हाथ से circular motion में इस मसाजर brush के help से मेरे face और neck पर मसाज कर लूँगी इस face wash के main ingredient है green tea extract green tea extract हमारी skin से skin impurities को remove करते हैं skin को radical damage से protect करते हैं और हमारी skin में irritation होती है उसको soothe करते हैं इसमें है collagen collagen हमारी skin में hydration को boost करता है skin elasticity को boost करता है इसमें niacinamide भी है जो हमारी skin से दाग धबो को reduce करके skin को clear and healthy बनाते हैं इसके साथ ही इसमें है salicylic acid salicylic acid हमारी skin को zentally exfoliate करते हैं pores को unclog करते हैं और हमारे face पर जो acne pimple होते हैं उनको reduce करते हैं सो दोस्तों एक मिनट तक मसाज करने के बाद मैं मेरे face को normal water से wash कर लोगी दोस्तों face wash करने के बाद मुझे मेरे skin बहुती smooth लग रही है और skin बहुती clear and healthy लग रही है और मुझे मेरे skin बिलकुल भी dry नहीं लग रही है दोस्तों previous clip में आपने देखा कि यह face wash आपको कैसे यूज करना है और आप लोगों ने इसके result देखे अब बात करते हैं मेरे experience की मैं पिछले 10 दिन से इस face wash को यूज कर रही हूँ और इसको यूज करने का मेरे experience यह रहा है कि जब मैंने पहले बार इस face wash को यूज किया था तो मुझे इसकी massager brush बहुती अच्छी लगी first time यूज से ही बहुती smooth है skin पर बिल्कुल भी irritation नहीं होती है और जब हम face wash करते हैं तो बहुत ही ज्यादा enjoy करते है यह face wash क्लेम करता है कि यह skin को deep clean करता है और skin से dirt and skin impurities को remove करता है so yes, यह हमारी skin को बहुत अच्छी से clean करता है बहुत deeply clean करता है और skin से dirt and skin impurities and oil को remove कर देता है इसके साथ यह क्लेम करता है कि यह mild and gentle है so yes, यह skin पर बहुत ही gentle रहता है बिल्कुल भी irritation नहीं हुई मेरी skin पर इस face wash से फिर भी मैं आप लोगों को suggest करूंगे कि आप एक बार patch test सरूर कर ले इसको use करने से पहले so दोस्तों यह face wash मुझे बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही gentle रहता है बिल्कुल भी irritation नहीं होती है और दोस्तों जैसे ही हम face को wash करता है तो skin बहुत ही smooth लगती है clear and healthy लगती है और skin पर अच्छा खासा glow आजाता है और skin बिल्कुल भी dry feel नहीं करती है मुझे पता है अब आप सोच रहे होंगे कि यह face wash open pores के लिए है जब भी कोई face wash open pores के लिए आता है सबसे पहले यहीं दिमाग में आता है क्या यह हमारे pores को deep clean करता है क्या इससे pores minimize होता है क्या यह pores को tighten up करता है या नहीं करता है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह हमारे pores को बहुत अच्छे से clean कर देता है बहुत deeply clean करता है और बात कर यह pores को tighten up करने की तो मैं इसे पिछले 10 दिन से यूज कर रही हूँ और जब हम इससे face को wash करते है और face wash करने के पाद जब हम अपने face को देखते हैं तो face पर लार्श पोर्स है हाला कि मेरे face पर बहुत ज़्यादा लार्श पोर्स नहीं है सिर्फ यहां पर हलके से हैं और यहां पर हलके से हैं तो उनमें मुझे काफ़े difference देखने को मिलता है वो tighten up लगते है कि मेरे पोर्स जो है वो minimize हुए है तो दोस्तो हो सकता है कि आपकी skin पर यह अच्छे से काम करें आपकी skin पर मेरी skin से difference result मिले पर दोस्तो मेरी skin पर open pores में मुझे कोई difference रहने को नहीं मिला जैसा कि मैंने बताया जैसे ही मैं face को wash करती हूँ तो मुझे लगता है कि हाँ पोर्स टाइडनअप हुए है हाँ पोर्स का साईज मुझे कम लगता है बट लगते 2-3 गंडे के बदो जैसा था वैसा ही लगता है में आपको नहीं काऊंगी कि यह PAustom को minimize करता है जेन्टल है बहकत ही city माइल्ड है और हमारी skin को इस नहीं किया पिलुकुल भी टाइटन अप नहीं हुए है तो दोस्तों अगर आप इस फेस्वोस को परचेस करना चाहते हैं इसको ट्राइब करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने नीची डिस्क्रिप्शन बोक्स में प्रोवाइब कर दिया है अब वहां से चेक आउट कर और हाँ दोस्तो एक ही product, same product सब की skin पर अलग-अलग तरीके से काम करता है, हो सकता है कि मुझे जो result मिले है, आपको उससे अलग result मिले, बट ये मेरा experience था जो मैं आप लोगों के साथ share करना चाहते थी, और दोस्तो अभी ममार्थ website पर एक के साथ एक free का offer चल रहा है, तो अगर आप इस face voice को purchase करना चाहते हैं, या दूसरे किसी product को खरीदना चाहते हैं, तो आप फट फट से जाकर check out कर लेजें, क्योंकि ऐसे offer बार बार नहीं आते हैं, और जब भी आते हैं, तो हमें ऐसे offer का भरपूर लाव उठाना चाहिए, और बहुत सारे पैसे save कर लेने तो अगर आप इस face voice को try करना चाहते हैं, या और भी कोई मामार्थ का product try करना चाहते हैं, तो फटा-फट से जाकर check out कर लेजें, क्योंकि अभी वहाँ पर buy one get one offer चल रहा है, और ऐसे टाइम में आपको बहुत सारे पैसे save कर लेने चाहिए, तो दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही, I hope आपको मेरा आज का वीडियो helpful लगे, वीडियो पसंद आए, अगर वीडियो थोड़ा सा भी helpful लगता है, तो वीडियो को like, comment, share कर दीजिए, अब मैं आप लोगों से मिलती हूँ, मेरे next वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye, take care